भारत और श्रीलंका के बीच आज एशिया कप का फाइनल मुकाबला खेला जा रहा है। जी हां, आपको बता दें कोलंबो के आर प्रेमादास स्टेडियम में मैच खेला जा रहा है। वहीं टॉस जीतकर श्रीलंकाई कप्तान दसुन शनाका ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है। बात की गई अगर Rohit Sharma की, Rohit Sharma ने भी हंसते हुए कहा अगर हम टॉस यहाँ जीते तो हम भी पहले बल्लेबाजी करने का फैसला करते हैं। लेकिन जिस तरीके से बात की जाए श्रीलंका टीम की, श्रीलंका टीम लगातार एक उभरती हुई टीम आ रही है। जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान को हराया अपने ही घर में, जिस तरीके से उस मैच में चतारा असलंका ने बढ़िया बैटिंग भी की और पाकिस्तान के जबड़े से आप ये कह सकते हैं कि मैच को बिल्कुल छीन कर ले गए। लेकिन भारतीय टीम में जो बदलाव किए गए थे बांग्लादेश के खिलाफ, उसमें हमको करारी हार का सामना करना पड़ा था। उस मैच में अक्षर पटेल चोटिल भी हुए थे, तो उसमें अक्षर पटेल की जगह फ़िलहाल वाशिंगटन सुंदर को रखा गया है, क्योंकि वाशिंगटन सुंदर भी एक अच्छे बॉलर भी हैं, अच्छे बैट्समैन भी हैं, अच्छे फील्डर भी हैं, यानी कि आप पूरी रूप से ये कह सकते हैं कि एक बेहतरीन ऑलराउंडर हैं। अभी कुछ समय पहले आप देखेंगे जिस तरीके से अश्वनी का उनको रिप्लेसमेंट माना जा रहा था, लेकिन बीच में कुछ उनका अपना परफॉर्मेंस ख़राब हुआ, जिसके चलते वो टीम से काफ़ी समय से बाहर थे। लेकिन अपने आप को प्रूव करने के लिए आज उनको फिर से एक मौका मिला है, बेहतरीन मौका मिला है। तो नो डाउट वाशिंगटन सुंदर भी चाहेंगे इस पूरे मौके को भुनाने के लिए। अब अगर वहीं बात की जाए कि जिस तरीके से पहले मैच अब बांग्लादेश के खिलाफ मैच में चाहे हम बात कर लें कुलदीप यादव की, चाहे हम बात कर लें जसप्रीत बुमराह की, चाहे हम बात कर लें विराट कोहली की, तो लगभग हार्दिक पांड्या को भी सबको आराम दिया गया, लेकिन सबकी टीम में वापसी हुई है। तो कहीं ना कहीं ये मैच जो है वो बहुत टफ होने वाला है, क्योंकि अभी तक एशिया कप में भारत और श्रीलंका के बीच कुल 20 मुकाबले हुए हैं। उस 20 मुकाबलों में 10 बार टीम इंडिया को जीत मिली है, तो वहीं 9 बार श्रीलंकाई टीम ने जीत हासिल की है और एक मैच जो था वो ड्रॉ रहा था, यानी कि बेनतीजा रहा था। लेकिन जिस तरीके से हमारी बैटिंग लाइनअप इस समय बढ़िया चल रही है, चाहे हम बात करें शुभमन गिल की, शुभमन गिल लगातार अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। 2023 में 1000 रन बनाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। और वहीं बात की जाए विराट कोहली की, विराट कोहली बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं। अभी आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के खिलाफ बढ़िया सेंचुरी उन्होंने मारी थी, लगभग 122 रन बनाए थे। उस मैच में के एल राहुल का बल्ला भी बखूबी चला था, के एल राहुल ने भी शतक लगाया था। अगर बॉलिंग में बात कर लें, कुलदीप यादव बढ़िया फॉर्म में चली रहे हैं। कुलदीप यादव का परफॉर्मेंस देखने लायक है, सबसे हाईएस्ट विकेट टेकर भी हैं, वो लगभग 9 विकेट इस टूर्नामेंट में प्राप्त कर चुके हैं। लेकिन हमको कहीं ना कहीं श्रीलंकाई टीम को या श्रीलंकाई बॉलर को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपने देखा होगा वेलालागे ने जिस तरीके से भारतीय बैटिंग लाइनअप की पूरी तरीके से कमर तोड़ दी थी। बिल्कुल उस मैच में जिस तरीके से वेलालागे ने बॉलिंग की थी, चाहे उनके कप्तान बात कर लें दसुन सनाका की, वो भी बढ़िया फॉर्म में है। चाहे हम बात कर लें बैट्समैन में उनके समर विक्रमा की, तो वो भी बढ़िया फॉर्म में है। चतारा असलंका बढ़िया फॉर्म में है, कुशल मेंडिस बढ़िया फॉर्म में है। तो इंडिया को क्या करना होगा, इंडिया को भैया यहाँ पे सीधी सी बात है, कम स्कोर दें, पावर प्ले का ज़्यादा उपयोग करें, पावर प्ले में कम से कम 2 से 3 विकेट निकालें वो, तो कहीं ना कहीं अगर वो बैकफुट पे लेके जाते हैं श्रीलंका की टीम को तो इसमें फ़ायदा होगा। अन्यथा श्रीलंका अपने आप में एक अच्छी टीम उभर कर आई है, एशिया कप 2023 के फाइनल पहुंची है। अभी पिछले मैच में उन्होंने पाकिस्तान को भी हराया था और बढ़िया हराया था। इस तरीके से चतारा असलंका ने बढ़िया बैटिंग की थी और आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान के जबड़े से जीत को इन्होंने छीना था। तो सब मिला के ये मैच शुरू होने वाला है लगभग तीन बजे। इस पर एक ये भी डर था कि बारिश हो सकती वहाँ पे, लेकिन फिलहाल अभी मौसम बहुत खुशनुमा वहाँ पे है, बढ़िया धूप खिली हुई है। और वैसे अगर बारिश होती भी तो कल का दिन वहाँ पर रिजर्व डे के रूप में रखा गया था। तो आप साफ तौर से कह सकते हैं कि ये मुकाबला वाकई में बहुत बेहतरीन मुकाबला होने वाला, बहुत कड़ा मुकाबला होने वाला है, जहां दोनों टीमें भिड़ेंगी आपस में। चाहे पाक चाहे हम बात करें श्रीलंकाई की, चाहे हम बात करें भारत की, तो हर किसी को उम्मीद होगी कि एशिया कप, भारत के फैन जो होंगे नो डाउट उनको ये उम्मीद होगा कि एशिया कप जो है ये भारतीय टीम जीते, श्रीलंका के जो प्रशंसक होंगे वो चाहेंगे श्रीलंका जीते। तो आपके मन में क्या चल रहा है आप हमको कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।